Friends, welcome to my YouTube channel A to Z classes by Gaurav sir. हम लोग Number Series में थे, ठीक है, सीरीज में Number Series में थे। तो आज कुछ Number Series करके फिर कर लेंगे कुछ क्वेश्चन अल्फ़ाबेट का, और आज ही ट्राई करूंगा अल्फ़ा न्यूमेरिक का भी दो चार क्वेश्चन करवा दूं ताकि नेक्स्ट लेक्चर में ख़त्म कर लें हम लोग, ठीक है। तो ध्यान से सुनते हैं क्या है। तो देखो तीन बीस तिरसठ चौवालीस दो सौ पचहत्तर ब्लैंक स्पेस, ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है आज का। सर कैसे सोल्व करें, तो स्क्रीन को परो करो पाउस, कुछ देर सोचो। सबके मन में लग रहा होगा सर ऐसा करते हैं, हमारे पास क्या है ये, तो हमारे पास सडन जंप दिख रहा है, तो मल्टीप्लिकेशन देखें क्या। तो मैं बोला देखो तो ये तो सिक्स सेवन जा माइनस वन है, ये थ्री जा है सिक्सटी थ्री, ये तो उससे भी कम हो गया, टू जा समथिंग है, ये क्या है, ये तो सर और कम हो गया, टू जा भी नहीं है, मतलब दो गुना भी नहीं है, तो क्या करें। तो मैं बोला एक बार माइनस ही करके देखो, शायद कुछ उपाय लग जाए। तो क्या हो जाएगा, मान थ्री और ट्वेंटी का गैप कितने का, सेवनटीन, अगले का गैप कितने का, ये ऊपर कर दूं, ऊपर कर लो, थ्री और ट्वेंटी का गैप सेवनटीन का, अगला फोर्टी थ्री का, अगला एट्टी वन का, अगला वन थर्टी वन का, यहाँ तक ठीक है। अगला हमें नहीं पता, अभी करेंगे, अभी तक कोई आइडिया नहीं लगा सर, टू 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 कोई आइडिया नहीं। मैं बोलूँगा एक बार और करके देख लो, शायद कोई आइडिया लग जाए। तो फोर सेवन क्या थर्टी फोर का और थर्टी एट का सही चल रहे हैं, थर्टी एट का, और यहाँ क्या है फिफ्टी का। सर अभी भी कोई आइडिया नहीं लग रहा, मैं एक बार और करके देख लो, शायद कुछ आइडिया लग जाए। क्वेश्चन सही है, एक बार क्वेश्चन चेक कर लेने दो। तीन, हम्म, हम्म। क्वेश्चन आपके पास थोड़ा सा मिस्टेक है। क्वेश्चन क्या है, बीस तिरसठ एक सौ चौवालीस दो सौ पचहत्तर, तीन बीस तिरसठ एक सौ चौवालीस दो सौ पचहत्तर, हाँ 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 देखो सत्रह और तैंतालीस छब्बीस ना, हाँ बिल्कुल छब्बीस का गैप अड़तीस पचास, ठीक है। अब देखो यहाँ से, तो अब कितने का गैप होगा, अब आपको पैटर्न सेट हो गया ट्वेल्व का और एक क्या ट्वेल्व का, मतलब अभी ध्यान से देखना, अगला गैप भी हमें क्या मिलना चाहिए था ट्वेल्व का, मीन्स इसमें क्या तो फिफ्टी था और ट्वेल्व ऐड करोगे तो क्या सिक्सटी टू, मीन्स एक सौ बासठ और सिक्सटी टू, एक सौ तिरानवे अभी गैप होगा आंसर, ठीक है। कितना दो सौ पचहत्तर एक सौ तिरानवे आपका आंसर आ जाएगा फोर सिक्सटी एट। घोचपोच हो गया, एक बार और समझा देता हूँ कैसे, ताकि ऊपर नीचे लिख करके समझा देता हूँ। तिरसठ एक सौ चौवालीस दो सौ पचहत्तर ब्लैंक स्पेस, आते हैं ध्यान से, कितने का गैप हो गया, तो सर ये देख लो एक बार, सेवनटीन का, फोर्टी थ्री का, एट्टी वन का, वन थर्टी वन, हमें नहीं पता आगे क्या है। तो देखो ध्यान से फिर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स का गैप, थर्टी एट का गैप और ये फिफ्टी का गैप। अब देखो, अब हमें मिला एक पैटर्न ट्वेल्व ट्वेल्व, मतलब इसके नीचे भी ट्वेल्व गैप आना चाहिए था, ठीक है। मीन्स पचास और ट्वेल्व कितना आना चाहिए था, सिक्सटी टू, और ये जब वन थर्टी वन और सिक्सटी टू यहाँ पे लिखोगे तो क्या हो जाएगा वन नाइन्टी थ्री, तो दो सौ पचहत्तर और वन नाइन्टी थ्री चार सौ अड़सठ। बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, लेयर पे लेयर बना तब देखो कि जा करके हमें सॉल्यूशन मिला है। मीन्स आपका आंसर यहाँ पे क्या आ जाएगा फोर सिक्सटी एट चार सौ अड़सठ, यहाँ तक ठीक है। एक क्वेश्चन और इस पे करेंगे, डाउट हो तो आप पूछ लेना कमेंट्स करके, एक क्वेश्चन और आप कर लो, उसके बाद हम आगे चलते हैं, ठीक है। क्या जैसे आपके पास क्वेश्चन है, आपके पास क्वेश्चन है क्या है two seven twenty seven, two seven twenty seven, two seven twenty seven, one zero seven और क्या क्या four two seven, four two seven blank space. चार ऑप्शंस भी दे दूं, चलो ऑप्शंस भी दे देते हैं। क्या है आपके पास ऑप्शन, बारह सौ बासठ, सत्रह सौ साठ, ऑप्शन सी आपके पास है, ऑप्शन सी है वो देख लेता हूँ। ऑप्शन सी है आपके पास चालीस सत्ताईस बयालीस जीरो, चालीस सत्ताईस, ऑप्शन डी है बयालीस जीरो सेवन। सोचेंगे एक बार, देखो यहाँ पे क्या करो तो यहाँ पे सडन जंप दिख रहा होगा, दो से सात, सात से सीधे सत्ताईस, सत्ताईस से एक सौ आठ, एक सौ आठ से चार सौ सत्ताईस, कितना गुना में आ रहा है, टाइम्स आ रहा है। मीन्स एक बार मल्टीप्लिकेटिव सीरीज लगा करके आप देखो तो क्या कर सकते हो, या एडिटिव पे भी बन जाएगा, हमें दिख रहा है, हमें दिख रहा है, ठीक है। क्या तो यहाँ गैप देखोगे तो कितने का, फाइव का, यहाँ गैप देखोगे ट्वेंटी का, यहाँ गैप देखोगे एट्टी का, यहाँ गैप देखोगे तो कितने का, तो हो जाएगा आपका थ्री ट्वेंटी का। अच्छा एक चीज़ आपसे बताओ, फाइव का four time, four time, four time, तो अगला फोर टाइम कितना हो जाएगा भाई, इसका फोर टाइम तो बारह सौ अस्सी में लिखूं, बारह सौ अस्सी लिखूं और चार सौ सत्ताईस, ठीक है, क्या हो जाएगा सत्रह सौ सात आपका आंसर आ गया। ऐसे भी गैप निकाल करके भी देख लोगे क्या, तो सर जैसे ही गैप निकाला मल्टीपल टाइम गैप दिख रहा है, मीन्स फोर टाइम दिख रहा है, हम अगला बार फोर टाइम्स लगाए हमारा आंसर बन गया। या एक और मेथड है सो देख लेते हैं, सत्रह सौ सात को रखो याद, एक और मेथड है, क्या आंसर आपके पास था, ऐसे कर सकते, ये तो एक मेथड हो गया, ऐसे सोचो two into four minus one दिख रहा है, दो चौका आठ माइनस वन सात, या टू फोर जा eight minus one, seven into four minus one, उसी तरह इंटू फोर माइनस वन और इसी तरह इंटू फोर माइनस वन दिख रहा है, मीन्स हर बार इंटू फोर माइनस वन, तो इस बार भी क्या हो जाएगा into four minus one means हो जाएगा क्या, तो फोर हाँ सत्रह सौ आठ, ठीक है, सत्रह सौ आठ माइनस वन दैट इज आपका आंसर हो जाएगा one seven zero seven, one seven zero seven, ठीक है। अच्छा, एक दो क्वेश्चन हम लोग रॉन्ग टर्म फाइंड आउट करने का कर लेते हैं। जैसे ये तो फिलिंग द ब्लैंक्स पूछ रहा है, means what will be the next term आपसे पूछेगा। कुछ ऐसा होता है कि जैसे सीरीज दे देता है और उसमें पूछता है कि रॉन्ग टर्म्स क्या होगा, तो रॉन्ग टर्म फाइंड आउट करने वाला दो तीन क्वेश्चन के, जैसे मान लो ऐसे रहे ना हमारे पास टू फाइव एट, मान लो टेन यहाँ पर है, फोर्टीन सेवनटीन ट्वेंटी, इस सीरीज में मैं बोलूँ रॉन्ग टर्म बताओ सर कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो सिंपल सा देखो, जब भी देख रहे हैं थ्री का गैप है, थ्री का गैप है, अच्छा यहाँ थ्री का गैप नहीं है तो हमें, और इधर भी थ्री का है, इधर भी थ्री का है, रॉन्ग टर्म मतलब ऐसा चूज किया जाता है कि उस टर्म को निकाल करके उसके जगह कोई और रख दे तो हमारा सीरीज फुलफिल्ड हो जाए, मीन्स एक पैटर्न फॉलो हो जाए। तो अच्छा यहाँ आप ध्यान से देखो, मान लो इस टेन की जगह मान लो हमारा निकाल देते और निकाल करके इलेवन में कर दूँ, तो क्या हमारा सीरीज नहीं फुलफिल हो गया? यहाँ भी गैप, यहाँ भी गैप, ठीक है। तो यही होता है रॉन्ग टर्म फाइंड आउट करना, मीन्स एक गिवन सीरीज में एक ऐसा टर्म होगा जो पूरा काम खराब कर रहा होगा, उसको हटा दोगे तो आपका काम बन जाएगा, उसे बोलते हैं फाइंडिंग द रॉन्ग टर्म। जैसे एक दो क्वेश्चन देख लेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। तो हमारे आपके पास पहला ही क्वेश्चन है, देखो ध्यान से क्या है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है चार बारह तीस अड़सठ, हाँ अड़सठ sixty eight, four twelve thirty sixty eight, one forty six three zero two, three zero two और क्या तीन सौ दो, छः सौ बाईस, छः सौ बाईस। Find the wrong term. Four options आपके सामने है, बारह तीस एक सौ छियालीस तीन सौ दो, बारह तीस एक सौ छियालीस तीन सौ दो। करेंगे सर कैसे क्या करें, एक बार सोचो कैसे क्या करें, आपको कुछ ना कुछ आइडिया मिल जाएगा, ठीक है, कुछ ना कुछ आइडिया आपको मिल जाएगा। देखो एक बार सोच करके जरूर कुछ ना कुछ आइडिया आपको मिल जाएगा कैसे क्या करें। तो पहले तो गैप देख करके कुछ काम चल रहा है क्या, मान लो देख लिया आठ अठारह थर्टी एट, कुछ काम नहीं चल रहा है, कुछ दिमाग नहीं काम कर रहा है, ठीक है। अच्छा एक चीज़ देखो, मान लो हम इस तरह से देखें कि इंटू टू प्लस सिक्स यहाँ पे दिख रहा है और क्या दिख रहा है, तो सर इंटू टू प्लस एट दिख रहा है, यहाँ तक तो ठीक है, इंटू टू प्लस टेन, यहीं से तो पैटर्न पता चल गया ना, into two plus four pattern पता चल गया, बन गया आंसर। कैसे? Into two plus four into two plus six into two plus eight into two plus ten, यहाँ पे यदि देख लिया जाए तो इंटू टू प्लस ट्वेल्व होना चाहिए था, लेकिन एक, एक सौ छियालीस इंटू दो सौ बानवे और दस तीन सौ दो है, प्लस टेन है, मतलब हमारा ये टर्म गलत हो जाएगा, क्योंकि प्लस टेन जब करोगे ना तो आपका आ जाएगा one forty six into two plus ten, मतलब दो सौ बानवे और सॉरी प्लस ट्वेल्व आना चाहिए ना, प्लस ट्वेल्व मीन्स तीन सौ चार, आपका आंसर आना चाहिए था तीन सौ चार। अच्छा ये हम राइट कर रहे हैं या रॉन्ग, तो एक बार प्रूफ कर लो। मान लो मैं यहाँ लिख दूँ तीन सौ चार और अब अगला बार नंबर क्या है इंटू टू प्लस फोर्टीन का, तो करके देखें तो three hundred four into two plus fourteen जब आप करोगे तो छः सौ आठ और प्लस चौदह छः सौ बाईस जो हमारा नेक्स्ट टर्म है, मीन्स हमने जो किया वो ठीक किया, मीन्स हमारा रॉन्ग टर्म इसमें है तीन सौ दो, तो राइट टर्म क्या होना चाहिए था, तो इसके जगह यदि थ्री जीरो फोर होता तो हमारा सीरीज क्या हो जाता, सेटिस्फाई हो जाता, हमारा सीरीज बन जाता। <coughs> यहाँ तक ठीक है, क्योंकि एक पैटर्न फाइंड आउट करना होता है। एक आध क्वेश्चन और देखते हैं इस पे तो और काम आसान लगेगा। क्या देखोगे तो फर्स्ट क्वेश्चन देखो, फर्स्ट आपके पास क्वेश्चन है, क्या है तीन दस सत्ताईस, एक आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है, एक आसान सा क्वेश्चन है, हाँ तीन दस सत्ताईस सत्ताईस चार सोलह चौंसठ पाँच पच्चीस एक सौ पच्चीस, चार सोलह चौंसठ पाँच पच्चीस एक सौ पच्चीस। आते हैं आपके पास ऑप्शंस है तीन चार दस सत्ताईस, ए ऑप्शंस है, थ्री बी है, four C ten and D twenty seven. तीन चार दस सत्ताईस कैसे क्या किया जाए, रॉन्ग टर्म फाइंड आउट करना है, फाइंड द रॉन्ग टर्म, क्या रॉन्ग टर्म बताना है, फाइंड द रॉन्ग टर्म पूछा जा सकता है, आसान आसान सा क्वेश्चन होता है, सीवीटी सब ये सब ही पूछेगा। रॉन्ग टर्म आपको फाइंड आउट करना है, कैसे क्या करें, क्या मन में आ रहा होगा, तो देखो एक बार हम क्या देखते हैं, आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि सर फोर दिख रहा है तो सोलह भी दिख रहा है, चौंसठ भी है, फाइव पच्चीस एक सौ पच्चीस, कुछ आइडिया लग रहा है? अरे फोर का स्क्वायर फोर है, फोर का स्क्वायर है, फोर का पावर क्यूब है, फाइव है, फाइव का स्क्वायर है, फाइव का पावर क्यूब है। तो इसी तरह यहाँ भी चाहिए था, मान लो हमें थ्री मिला था तो थ्री और यहाँ पे थ्री का क्यूब है, अच्छा थ्री का स्क्वायर दिख रहा है क्या, नहीं है, दस है ना, मीन्स यही तो एक काम बिगाड़ रहा है ना, तो यही तो है रॉन्ग टर्म। तो सर राइट टर्म क्या आना चाहिए था, तो थ्री का स्क्वायर मीन्स टेन के प्लेस पे यदि नाइन होता तो हमारा स-, क्या हो जाता, सीरीज कंप्लीट हो जाता, सीरीज क्या हो जाता हमारा सेटिस्फाई हो जाता।
यहाँ तक ठीक है, बिल्कुल सीरीज हमारा क्या हो जाता, सेटिस्फाई हो जाता, ठीक है। तो ये आपका हो गया एक और आपका कौन सा रॉन्ग टर्म फाइंड आउट करने वाला। एक नेक्स्ट देखते हैं क्या हो जाएगा रॉन्ग टर्म फाइंड आउट करने वाला। सो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है, देखो वन थ्री, हाँ one three twelve twenty five forty eight, one three twelve, one three twelve twenty five forty eight, क्या है one three twelve twenty five forty eight. Options आपके पास तीन बारह पच्चीस अड़तालीस, आपके पास ऑप्शंस है बारह twenty five and D forty eight, D forty eight, तीन बारह पच्चीस अड़तालीस। फाइंड द रॉन्ग टर्म, आपको बताना है रॉन्ग टर्म क्या होगा इसमें, रॉन्ग टर्म क्या लग रहा है आपको, कुछ सोचे। थ्री भी है, बारह भी है, पच्चीस भी है। सर कैसे क्या करें, कोई गैप लेकर के देखो एक बार, थ्री नाइन थर्टीन और क्या ट्वेंटी थ्री। सर देखने से क्या लग रहा है यहाँ पे, देखने से कुछ ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे थ्री नाइन ट्वेल्व और क्या हो जाए यहाँ से मान लो थ्री नाइन ट्वेल्व तो क्या फिफ्टीन नहीं हो सकता है, तो पॉजिटिव निगेटिव से कुछ काम चल नहीं रहा है, करें तो क्या करें। अच्छा वन को एक चीज़ और करते हैं, क्या करते हैं, तो वन को ऐसे भी सोच सकते हो ना, क्या टू का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, दो कहाँ नहीं, तो आप सोच सकते हो हाँ टू माइनस वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर, वन का स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर, इसको क्या सीख सीख सकते हो, टू का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर लिख सकते हैं। अगला को क्या लिख सकते हैं, थ्री का स्क्वायर या टू के बाद फोर का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर। इसे अभी छोड़ते हैं एक बार, क्योंकि ये स्क्वायर माइनस समथिंग में नहीं लिखा जा रहा है। आगे चलते हैं, देखते हैं क्या है। इसको जब देखोगे तो क्या कर सकते हो, एट का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर। अच्छा एक चीज़ देखो, माइनस वाला बस सीरीज में चलते जा रहा है, जीरो का स्क्वायर, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, तो हमें ये तो पता है कि यहाँ पे माइनस कोई थ्री का स्क्वायर होना चाहिए था, ठीक है। अच्छा और चीज़ क्या होना चाहिए था, तो एक चीज़ देखो, एक दो चार, तो यहाँ पे होना चाहिए था सिक्स का स्क्वायर, समझ गए, बस सीरीज कंप्लीट। क्योंकि ये है दो नंबर्स का स्क्वायरिंग का सब्सट्रैक्शन, वन का स्क्वायर जीरो का स्क्वायर, ये टू है का स्क्वायर, वन का स्क्वायर, फोर सिक्स एट, मीन्स ये हमारा क्या निकला रॉन्ग टर्म, क्योंकि इसका वैल्यू क्या हो जा रहा है तो thirty six minus nine twenty seven, तो आपका रॉन्ग टर्म हो गया ट्वेंटी फाइव, जबकि इसके प्लेस पे आता है यदि ट्वेंटी सेवन तो हमारा सीरीज क्या हो जाता, सेटिस्फाई हो जाता। रॉन्ग टर्म में से ही चूज किया जाता है, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको चूज करना पड़ेगा।
सीरीज या तो बिल्कुल ईजी है या खतरनाक चीज़ है, वहाँ दिमाग नहीं लगेगा तो नहीं बनेगा। यहाँ कोई फिक्स्ड पैटर्न नहीं होता है कि जैसे area is equal to length into breadth होगा तो होगा ही। सीरीज में हर एक क्वेश्चन चैलेंज आ जाता है, ठीक है। एक क्वेश्चन और इसी तरह देखो आप, क्या देखोगे, सो मैं बता रहा हूँ, देख लो एक बार। तो हमारे पास जो क्वेश्चन है वो देखते हैं, क्या है आपके पास क्वेश्चन। तो two six twenty four ninety six, ये कर लिए हैं क्या, शायद नहीं किया, देख लेते हैं एक बार। टू सिक्स टू सिक्स और twenty four ninety six two eighty five, twenty four ninety six two eighty five, two six twenty four ninety six two eighty five, five sixty eight five sixty seven, five sixty eight five six seven. And your options are, आपके ऑप्शंस क्या हैं, टू सिक्स कहाँ गया, टू सिक्स, हाँ छः चौबीस दो सौ पचासी पाँच सौ सड़सठ, छः चौबीस two eighty five D five six seven, पाँच सौ सड़सठ। आपके चार ऑप्शंस हैं, ठीक है। क्या है तो आपके ऑप्शंस है आपके पास टू सिक्स दो सौ पचासी पाँच सौ सड़सठ, टू सिक्स दो सौ पचासी पाँच सौ सड़सठ। क्या लगाया जाए? अच्छा एक चीज़ यहाँ से देखना सर, ये तो माइनस वन केवल दिख रहा है, मैं बोला कर लो माइनस वन, कोई दिक्कत नहीं, उल्टा क्यों चल रहे हो सर? तो यहाँ देखो क्यों चल रहे हैं, मान लो एक कर रो लोगे तुम, ये थ्री गुण टाइम्स, ये फोर टाइम्स, यहाँ तक तो ठीक लग रहा था, यहाँ पे आना चाहिए था फाइव टाइम्स, क्योंकि भाई एक इंक्रीज करोगे तो सब आना चाहिए था, यहाँ पे सिक्स टाइम जो आ नहीं रहा है, तो क्या कर सकते हैं सर? मैं बोलूँगा और कुछ दिमाग लगाओ, तो पीछे से चल रहे हैं तो दिमाग लग जा रहा है कि सर माइनस वन कुछ हो रहा है। अच्छा यहाँ पे देखो माइनस वन क्या हो रहा है, जैसे तो सर इसका दोगुना करो तो 570 मीन्स इंटू टू माइनस टू। अच्छा इंटू वन माइनस वन तो कर ही सकते हैं ना इसको, इंटू वन माइनस वन तो किसी में वन करके माइनस वन करोगे पाँच सौ सड़सठ। यहाँ पे क्या हो रहा है, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप देखोगे तो मान लो इंटू टू था, थ्री टाइम करो तो थ्री टाइम जब करोगे या फोर टाइम करके देखो, हाँ दो सौ चौरासी, फोर टाइम जब करोगे तीन सौ चौरासी, ठीक है, थ्री टाइम करेंगे तो नाइन्टी सिक्स थ्री जा दो सौ अट्ठासी माइनस थ्री, ठीक है, तो इंटू थ्री माइनस थ्री चल रहा है ऐसे। अच्छा यहाँ पे भी हमें आना चाहिए था क्या, इंटू फोर माइनस फोर। आगे चलते हैं, देखते हैं कैसे कैसे हो रहा है। यहाँ पे उसी तरह हमें चलना चाहिए था, तो आना चाहिए था इंटू फाइव माइनस फाइव, और यहाँ पे जब चलना चाहिए था तो हमें आना चाहिए था क्या, इंटू सिक्स माइनस सिक्स। अब देखो कि कहीं ब्रेक हो रहा है क्या, कोई गलत तो नहीं आ रहा है। पहला term into six minus six, बारह माइनस छः छः है, दो और छः तो क्लियर हो गया। अगला वाला टर्म देखो इंटू फाइव माइनस फाइव, छः इंटू फाइव तीस माइनस पाँच पच्चीस। अच्छा यहाँ पे यदि पच्चीस होता तो अगला बार करते into five minus five means पच्चीस into four minus four, into four minus four ninety six, जो हमारा एग्जैक्ट टर्म है ते तो है ही, इसके आगे क्लियर है सारा टर्म, ये भी क्लियर है, मीन्स मेन कल्प्रिट ये है, ये है हमारा रॉन्ग टर्म। और इसके जगह यदि इसमें पच्चीस होता ना, ट्वेंटी फाइव होता तो हमारा काम बन गया हुआ होता था। मीन्स यदि ये टर्म होता, देखो ध्यान से समझा कैसे जाता है, मान लो इसके जगह हम रिप्लेस कर दें, ट्वेंटी फाइव रख दें, ninety six, two eight five, five six eight और फाइव सिक्स सेवन। अब देखो ध्यान से, मान लो इसे मैं लिख दिया into six minus six satisfy कर गया, इसे लिख लोगे इंटू फाइव माइनस फाइव पच्चीस हो गया, into four minus four ninety six, into three minus three बिल्कुल तीन सौ, हाँ दो सौ अट्ठासी, और ये हो गया इंटू टू माइनस टू पाँच सौ सत्तर माइनस दो इंटू वन माइनस वन। अब सेटिस्फाई होगा, मीन्स एक टर्म हटाने से केवल हमारा क्या हो गया, सारा सीरीज सेट हो गया। तो इस तरह से आपको पूछेगा क्या, इस तरह से आपको पूछता है finding the wrong terms, wrong term देखना है, बना लोगे बस घर पे जितना ज़्यादा आप करते रहो प्रैक्टिस, एग्जाम नज़दीक है, ठीक है। मैं तो लगा हुआ हूँ ही डेली का डेली, कुछ कर लो अल्फ़ाबेट सीरीज, जैसे अल्फ़ाबेट सीरीज कर लोगे आसान काम होता है, बता रहा हूँ। क्योंकि देखो अल्फ़ाबेट सीरीज में एक और काम होता है जो कोडिंग डिकोडिंग में भी आएगा। एक ट्रिक बता रहा हूँ जो जल्दी मिलता नहीं है, क्या, E J T, E J O T Y, मतलब क्या हो जाएगा, इसको याद रखोगे तो इसके आसपास हम लोग काउंटिंग कर लेंगे घटा बढ़ा करके। जैसे ई आता है फिफ्थ नंबर पे, लेफ्ट टू राइट काउंटिंग में, जे कितने पे आता है टेंथ पे, ओ कितने पे आता है फिफ्टींथ पे, टी कितने पे आता है ट्वेंटी पे, एंड वाई कितने पे आता है ट्वेंटी फाइव पे। ये आपका क्या हो जाता है, नंबरिंग हो जाएगा। जैसे आपसे कोई पूछे, मान लो कि डब्लू का पूछ देगा, तो हम बार बार लिखते थोड़े चलेंगे ये से काउंटिंग करेंगे, नहीं, टी देखेंगे कहाँ पे, टी यू वी डब्लू, ठीक है, मीन्स टी के बाद क्या हो जाता है, यू वी डब्लू ट्वेंटी थ्री पे हो जाएगा। या वाई से उल्टा चल लोगे तो वाई के पहले क्या एक्स, उसके पहले डब्लू, तो पच्चीस से दो इधर आया ट्वेंटी थ्री। इसका काम कैसे आएगा मैं बताऊंगा कैसे करने से, बस इतना पहले समझ लें, स्क्रीनशॉट ले लें या लिख लें इसे, किसको, ई जो टी को, ई जे ओ टी वाई को आप क्या कर लें, लिख लें।
आगे चलते हैं, आगे चलते हैं तो देखते हैं क्या है। आप देख लो एक बार, इसी पे हम लोग करते हैं कुछ क्वेश्चंस। जैसे एक आसान सा क्वेश्चन आपके पास है, दे रहा हूँ। हम्म, जैसे पहला ही क्वेश्चन है, बिल्कुल आसान, ए सी एफ जे ओ। हाँ क्वेश्चन क्या है, A C F J O blank space. पहला ही आसान क्वेश्चन आपके पास है, ब्लैंक स्पेस। और ऑप्शंस भी दे दूं, बिल्कुल ऑप्शन दे दो तो लिख लो, मान लो लिख लो क्या, यू, ऑप्शन बी है एस, ऑप्शन सी है वी, ऑप्शन डी है टी। करें जल्दी से, स्क्रीन शॉर्ट मतलब स्क्रीन को करो, पॉज करो। मैं बोला ना आधा काम तो आप तब कर लोगे जब इसको नंबरिंग कर लो। तो हमें पता है ए होता है फर्स्ट नंबर पे, सी थ्री पे, और ई के जस्ट बाद होता है ए फोर। हमें पता है ई ई जो टी, ई आएगा फाइव पे, तो सी जे तो पता ही है टेन पे, वो कितना पे, फिफ्टीन पे। अब देखो उंगली पे ए बी सी डी पढ़ने से अच्छा नंबर पढ़ लो, नंबर से लोग कंफर्टेबल ज़्यादा होता है। कितने का गैप है दोस्त, दो का, अगला गैप थ्री का, अगला गैप फोर का, अगला गैप फाइव का। तो आपको नहीं लग रहा होगा सर गैप में भी बढ़ रहा है, अगला गैप होगा सिक्स का, मीन्स यहाँ पे सर जो ट्वेंटी फर्स्ट नंबर पे होगा आंसर होगा। मैं बोला अभी ऑप्शन तो आपके पास ये है, कैसे करें, तो हमें पता है ट्वेंटी नंबर पे E J O T B T होता है, मीन्स टी से जस्ट पहले चल लो टी यू, मीन्स आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा। मैं बताया ना कि नंबरिंग करना सीख लोगे उंगली पे, आधा काम आसान हो जाएगा, ठीक है। ये तो फर्स्ट क्वेश्चन रहा आपका क्या, अल्फाबेट सीरीज का। दूसरा इसी तरह देख लेंगे, मान लो एक लेटर से ज़्यादा दे दे तो हम क्या करेंगे, तो सेकंड भी देख लेते हैं क्या है। जैसे देखो सेकंड क्या है, बी एम ओ आपके पास क्वेश्चन है, B M O second term है आपके पास E O Q, E O Q, ठीक है। और क्या क्वेश्चन है, H Q S, H Q S blank space and your options are, चार आपके पास ऑप्शंस भी है, एस ओ मान लो यू, आपके पास ऑप्शंस बी क्या है, K S U, K S U, option C है A B C and option D है आपके पास, ऑप्शन डी है। Your options are L M N. कैसे क्या किया जाए सर, एल एम एन आपके चार ऑप्शंस आपके सामने हैं, क्या करें। मैं बोला बस परेशान मत हो, करना क्या है, देखो ध्यान से। एक बार बोला नंबरिंग कर लोगे तो ज़्यादा आसान रहेगा। तो मान लो बी होता है टू पे, एम कैसे करें, तो भाई साहब फिफ्टीन है और एम एन ओ थर्टीन नहीं हो जाएगा, कितना आसान लगता है, फाइव फिफ्टीन, ओ पी क्यू सत्रह, एच मतलब आठ, क्योंकि जे के दो पहले, ओ पी क्यू सत्रह, ओ पंद्रह पे पी क्यू सत्रह, एस टी, टी के जस्ट पहले कितना उन्नीस, ई जे ओ टी बीसवां होता है ना एस टी। कुछ सिमिलरिटी दिख रहा है क्या भाई? देखो ना, सिमिलरिटी बिल्कुल दिख गया। कितने का गैप? थ्री का गैप, थ्री का गैप, मतलब हमें ये तो पता चल गया कि अगला जो नंबर आ रहा है पहला वाला नंबर ग्यारह होगा। अच्छा ग्यारह कौन सा, याद करो के जे दस पे के, कभी कभी तो पहला से ही बन जाता है, यहीं से बन गया, आगे चेक करने का जरूरत नहीं है। एग्जाम में आप एक बार और सेटिस्फाई हो जाना। जैसे तेरह पंद्रह सेकंड वाला टर्म पे सत्रह, तो अगला नंबर पे क्या आ जाएगा उन्नीस पे कौन सा नंबर आता है, टी से जस्ट पहले लिखा हुआ भी शायद इसमें है कहीं पे, हाँ एस, दो ही से हमें पता चल गया के एस। चलो और कर देता हूँ अगले के लिए देखोगे पंद्रह सत्रह उन्नीस, तो ऑब्वियस सी बात है अगला क्या आ जाएगा इक्कीस, इक्कीस नंबर पे कौन सा आता है बेटा यू, के S U. Your options will be K S and U. आसान है, बिल्कुल आसान है, नंबरिंग सीख जाओ और कितना भी नंबर देना देगा समझ जाना कि कुछ ना कुछ घोल मेल किया है, मीन्स हमें क्या करना पड़ेगा, हमें कुछ ना कुछ निकालना पड़ेगा उपाय। एक आध क्वेश्चन और देखा जाए, बिल्कुल देखा जाए। जैसे आपके पास क्वेश्चन है, हाँ क्वेश्चन लिखो, एक आसान सा क्वेश्चन है, B M O S S C में पूछा हुआ क्वेश्चन आपके पास है, या ऐसे कर लो ना वाई ई बी एक बढ़िया क्वेश्चन करते हैं, बढ़िया से क्वेश्चन करते हैं आपके पास क्या है, Y E B W F D, Y E B W F D, next question W F D U H G S K I, U H G S K I, blank space S K I, बोले चार options, Q O L, Q O L, option B Q G L, Q G L, option C T O L and option D Q N L, Q N L, option D Q N L. ठीक है, आते हैं। मैं बताया या तो काम कर लो नंबरिंग कर लो, जैसे वाई होता है पच्चीस पे, अभी बता दिया, ई फाइव पे, बी दो पे, डब्लू ऑब्वियस बात है टी यू वी डब्ल्यू तेईस पे, ट्वेंटी थ्री ई से जस्ट बाहर सिक्स और ए फोर। यू उसी तरह भी बताया, टी यू इक्कीस, एच आठ, जी सेवन, एस बता चुका हूँ उन्नीस, के जे के बाद जस्ट के और आई के जे से जस्ट पहले नाइन। यहीं पे देखना कुछ ना कुछ उपाय दिख जाएगा। सर पच्चीस से गया, तेईस तेईस से आया, इक्कीस इक्कीस से आया, उन्नीस उन्नीस से कितना बनेगा सत्रह। <laughs> कितना आसान हो जाता है। सत्रह अब कैसे करें, ई जे ओ ओ है पंद्रह पे, O P Q P Q, ठीक है, क्यू, दो ऑप्शन तो यहीं खट गया ना। अच्छा एक ऑप्शन खटा है, कोई बात नहीं, एक ऑप्शन हटा लो। चलते हैं पाँच छः, देखो एक का गैप, दो का गैप, तीन का गैप, मतलब अगला गैप क्या आ जाएगा, फोर का गैप आ जाएगा। मीन्स पंद्रहवा नंबर पे जो हमारा नंबर मिल जाए, पंद्रह पे क्या मिलता है ई जे ओ, आपका क्या हो जाएगा answer, means E J O. तो जैसे ही ओ आया देखो ये भी खत्म, ये भी खत्म, आपका आंसर क्या बच गया क्यू ओ एल, आपका आंसर बच गया क्यू ओ एल। एक और वेरीफाई कर लो, मैक्सिमम यही होगा, पहले ही आंसर आ जाएगा। मान लो दो से चला चार, मतलब दो का गैप, तीन का गैप, फिर से आ गया, फिर से आ गया क्या दो का गैप, तो अगला बार होता है ऐसा, फिर से कर लो तीन का गैप, मीन्स नौ के बाद तीन का गैप, बारहवा नंबर पे क्या आ जाएगा J K L Q O L, your answer will be Q O L. इस तरह से आपका क्या बनता है, आपका बनता है सीरीज का ही अल्फाबेट सीरीज। बताया रूल सेम ही लगाना, चाहे Number Series या अल्फाबेट सीरीज में। अब देखो आज का लेक्चर यहीं तक रखते हैं क्योंकि ऑलरेडी लेक्चर बड़ा हो गया है। लास्ट लेक्चर में ट्राई करूंगा दो दो तीन तीन क्वेश्चन करवा करके ख़त्म कर लें इस सीरीज को, क्योंकि एग्जाम का टाइम है, मिशन मोड में है। अब एक सेट पे पचास क्वेश्चन करवाने लगो तब तो फिर भाई यार लंबा चल जाएगा, जैसे परसेंटेज चल गया था। तो सेम रिक्वेस्ट, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों से शेयर करना ना भूलें। Thank you.